बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के माध्यम से बिहार में हो रही शिक्षक भर्ती प्रक्रिया के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि, जो कि आज दिनांक 15 जुलाई 2023 थी, उसको बढ़ा करके 19 जुलाई 2023 कर दिया गया है और इसके संबंध में एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी की गई है, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में एडिट करने के बारे में भी जानकारी दी गई है, जो कि सेकंड पैरा में आप देख सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन भरने के बाद सुधार करने का लिंक भुगतान करने के पहले तक उपलब्ध होगा, जो विलंब शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि तक ही उपलब्ध रहेगा। यानी कि अगर आपने अपना पेमेंट नहीं किया है तो उस दौरान आप अपने इन्फॉर्मेशन को, जो भी ऑनलाइन आवेदन में आपने भरा है, उसको एडिट या फिर अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपने पेमेंट कर दिया तो फिर आपके लिए ये लिंक एक्टिवेट नहीं रहेगा, फिर आप एडिट या फिर अपडेट नहीं कर पाएंगे। उसके बाद आपके पास सिर्फ एक ही विकल्प बचता है कि आप अपने फॉर्म को कैंसिल करके दोबारा आप आवेदन कर सकते हैं। बहुत से अभ्यर्थियों का ये कमेंट के माध्यम से प्रश्न आ रहा था कि उन्होंने कैंसिल तो कर दिया, अब उनका डेटा ऑलरेडी एग्जिस्ट करके दिखा रहा है। जब वो उसी ईमेल आईडी या फिर उसी मोबाइल नंबर से या फिर किसी दूसरे भी नंबर से, किसी दूसरे ईमेल आईडी से जब वो रजिस्ट्रेशन करने जाते हैं तो उनका बार बार ये ऑलरेडी एग्जिस्ट वाला एरर निकल करके आता है। तो देखिए, इनकी जो वेबसाइट है बीपीएससी की, वो काफ़ी स्लो है और बहुत धीरे या फिर यूँ कह लें कि बहुत स्लो अपडेट हो रही है, जिसमें जो डेटा आपने कैंसिल किया है वो उनके सर्वर पर कुछ समय तक बना रह रहा है, जिसकी वजह से वो एरर आ रहा है कि ऑलरेडी एग्जिस्ट वाला। तो मान लीजिए आज मैंने किसी आवेदन को कैंसिल किया, आज मान लीजिए 15 जुलाई 2023 है और 15 जुलाई को ही मैं दोबारा अपने आवेदन को कंप्लीट करने जाऊंगा तो ये एरर देखने को मिलेगा, क्योंकि वो सर्वर से आपने डिलीट तो कर दिया है। आपको हो सकता है कि एक पॉपअप मैसेज कंप्यूटर पर या फिर स्क्रीन पर जनरेट होकर के आ भी जाए कि आपका सक्सेसफुली डिलीट हो चुका है, एप्लीकेशन डिलीट हो चुका है, कैंसिल हो चुका है, लेकिन वो सभी चीज़ें सर्वर से हटने में काफ़ी समय लग रही हैं, क्योंकि इनका वेबसाइट सही से रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहा है। आप लोगों ने देखा होगा फ़ी पेमेंट वाले में भी यही प्रॉब्लम है कि वेबसाइट स्लो होने की वजह से बैंक के माध्यम से जो फीडबैक आता है, जो रेफरेंस आईडी और ये सभी चीज़ों की वजह से जो अपडेट होना चाहिए पेमेंट उनका, वो अपडेट नहीं हो पा रहा है। तो वेबसाइट की प्रॉब्लम की वजह से ऐसा हो रहा है। अगर आपने कैंसिल किया है तो आपको थोड़ा समय का वेट करना होगा, दो दिन तीन दिन आप रुक जाइए। अगर बहुत पहले का आपने कैंसिल किया है तो अब अगर आप ट्राई करेंगे तो इस प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो ये ऑफिशियल जानकारी दी गई है बीपीएससी के द्वारा। आज के डेट बढ़ाने के नोटिफिकेशन में भी साफ शब्दों में मेंशन किया गया कि अब भविष्य में इस प्रकार का कोई भी डेट विस्तारित नहीं किया जाएगा या फिर एडिट या अपडेट के बारे में अलग से कोई समय नहीं दिया जाएगा। और इसी प्रकार का एक जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी मेंशन किया गया, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। आवेदक द्वारा ऑनलाइन आवेदन में सभी प्रविष्टियां सावधानी से भरी जाएं। भविष्य में किसी भी प्रकार का परिवर्तन सुधार मान्य नहीं होगा। किसी प्रकार की त्रुटि हेतु आयोग उत्तरदायी नहीं होगा एवं कोई भी प्रतिकूल परिणाम हेतु आवेदक स्वयं जिम्मेदार होंगे। यानी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में साफ लिखा गया है कि बाद में ना तो आपको एडिट का ऑप्शन दिया जाएगा, ना तो अपडेट का, ना तो कैंसिल करने का। आवेदन की अंतिम तिथि तक ही ये सभी कुछ अवेलेबल रहेंगे। तो इन सभी बातों से बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है कि आपको भविष्य में करेक्शन का मौका शायद देखने को ना मिले, क्योंकि आप खुद देखिए कि 19 जुलाई तक तो ये आवेदन ही ले रहे हैं और 24 जुलाई 24 अगस्त 2023 से परीक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं। सिर्फ एक महीने का समय शेष रह जाएगा आयोग के पास सभी तैयारियों को पूर्ण करते हुए परीक्षा कंडक्ट कराने के संदर्भ में, जिसमें एडमिट कार्ड भी जारी करना है, सभी अभ्यर्थियों को आ, उनका रिस्पेक्टिव एग्जामिनेशन सेंटर अलॉट भी करना है। तो इसके लिए एक महीने का सम, समय बहुत ज़्यादा नहीं है, इसलिए आयोग शायद अब करेक्शन का मौका ना दे। और इनके द्वारा नोटिफिकेशन में भी साफ शब्दों में मेंशन किया गया है कि भविष्य में ये तिथि विस्तारित नहीं की जाएगी और अलग से अब आपको करेक्शन का मौका नहीं दिया जाएगा। तो अगर आपका इस प्रकार का कोई प्रॉब्लम है तो आप, अगर आपको लगता है कि इन गलतियों की वजह से आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है तो इन, आप इस पर ज़रूर एक्शन ले लीजिएगा कि भविष्य में आपको कोई भी परेशानी का सामना करना ना पड़े। और ऐसे अभ्यर्थी जिनका दो बार पेमेंट कटा हुआ है, उनके संबंध में जो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन होता है, एफएक्यू होता है, उसमें मेंशन ये किया गया है कि अगर आपका दो बार पेमेंट कट गया है तो आप उस वाले रेफरेंस आईडी जिस पर आपका पेमेंट सक्सेसफुल हुआ है उसको छोड़ करके पहले वाला जो रेफरेंस आईडी है उसको लेकर के आप अपने बैंक से कांटेक्ट करेंगे और अगर अगर बैंक प्रोसेस करता है तो आपका रिफंड वापस आ सकता है। कहने का मतलब ये है कि आयोग ने अपनी तरफ से पूरी जिम्मेदारी हटा ली है कि दो बार पेमेंट, तीन बार पेमेंट अगर आपका हुआ है तो उस कंडीशन में आयोग कुछ नहीं करेगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकते हैं कि जिस भी बैंक में आपका अकाउंट होगा उस बैंक में आपको जाना है और वो रेफरेंस आईडी लेकर के जाना है जो कि आपका फेल हुआ होगा। उस रेफरेंस आईडी के माध्यम से आप अपने बैंक को सूचित करेंगे। अगर बैंक एक्शन लेता है तो आपका रिफंड होगा, अन्यथा की कंडीशन में रिफंड नहीं होगा। ये फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में लिखा गया है, ठीक है। तो आपको आयोग से नहीं बल्कि अपने बैंक से संपर्क करने के लिए उन्होंने आपको सलाह दी है, ठीक है। तो जिनका भी दो तीन बार पेमेंट कट चुका है वो अपने बैंक से संपर्क करें। साथ ही साथ वो रेफरेंस आईडी लेकर के जाइएगा जिससे आपका फेल हुआ था, जो आपका सक्सेसफुल हुआ है वो रेफरेंस आईडी लेकर के मत चले जाइएगा, अन्यथा की कंडीशन में फॉर्म ही रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि पेमेंट अगर इस प्रकार से हुआ तो। तो ये सभी चीज़ें हैं। हालांकि इन सभी चीज़ों में आपको कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि देखिए बैंक जो होता है वो इस बात के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि अगर आपका पेमेंट फेल हुआ है तो वो आपके पेमेंट जो है, जैसे मान लीजिए आपके अकाउंट से पैसा कटा और वो किसी अकाउंट में जाकर के जमा होता है, अगर आपके अकाउंट से कट गया लेकिन जहां पर जाना था वहां पर नहीं गया और बीच में कहीं पर ट्रांजैक्शन फंसा हुआ है, तो उस कंडीशन में आपका बैंक जो है उस फंसे हुए ट्रांजैक्शन को, जो उनका पेमेंट गेटवे होता है जो कि बीपीएससी के माध्यम से ईजी पे है, तो ईजी पे के कॉन्टैक्ट के माध्यम से आपकी बैंक जो है वो आपके पेमेंट को निकलवा करके आपके अकाउंट में क्रेडिट कर सकती है। लेकिन चूंकि वो अनसक्सेसफुल दिखा रहा है आपको वेबसाइट पर, क्योंकि वेबसाइट सही से रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है। देखिए प्रोसेस ये होता है कि आपके अकाउंट से पैसा कटा और जहां पर पैसा जाना है जिस भी अकाउंट में, वो जिस अकाउंट में वो जा रहा है उससे एक फीडबैक वेबसाइट को प्राप्त होता है और वो फीडबैक अपडेट होती है उनकी वेबसाइट पर, जिसके बाद से आपका पेमेंट सक्सेसफुल दिखाने लगता है। अब चूंकि इनकी वेबसाइट सही से अपडेट नहीं कर पा रही है, इस वजह से ये प्रॉब्लम आया। यानी भले ही आपको वो एरर दिखा रहा है, जो ऑनलाइन वेबसाइट है उस पर एरर दिखा रहा है, लेकिन वो पेमेंट उनके अकाउंट में जा चुका है। अब चूंकि उनके अकाउंट में पेमेंट जा चुका है तो जब आप बैंक से संपर्क करेंगे तो वो तो कहेंगे कि आपका अकाउंट जो अमाउंट है वो तो सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो चुका है, तो उस कंडीशन में वो कुछ नहीं कर सकते। उस कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ ये हो सकता है कि आपका जिस बैंक में अकाउंट है वो एक ईमेल भेजते हैं उस पर्टिकुलर बैंक अकाउंट में जिसमें बीपीएससी का अकाउंट होगा, और उस अकाउंट उस बैंक में वो कांटेक्ट करेंगे और अगर वहाँ से वो कुछ फीडबैक देते हैं पैसे रिफंड करने के सेंस में, तभी कुछ हो सकता है। कहने का मतलब कि आपका बैंक चाह कर भी पैसे नहीं निकाल सकता, जहाँ पर पैसा गया है बीपीएससी के अकाउंट में, अगर वो बैंक उसको रिटर्न नहीं करती है तो आपका बैंक उस मामले में कुछ नहीं कर सकता। यानी कि दोनों बैंक का यहाँ पर सहमति ज़रूरत है, तभी आपके पैसे रिफंड आते हैं। ये पूरा बैंकिंग का प्रोसेस होता है, ठीक है। तो आप अगर आपके पैसे कटे हैं तो आप बैंक से संपर्क जरूर कर लीजिएगा। ये एफएक्यू में लिखा गया है, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन जो होता है उसमें लिखा गया है। हालांकि पैसे आएंगे या नहीं आएंगे ये बहुत संशय का विषय रहेगा, क्योंकि भले ही आपको वेबसाइट पर एरर दिखा रहा है लेकिन वो पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका होगा, उनके अकाउंट में जा चुका होगा। चूंकि वो रिस्पॉन्ड सही से नहीं कर पा रहा है, इस वजह से वेबसाइट पर अपडेट नहीं हो पा रहा है। आप लोगों ने देखा होगा कि कई अभ्यर्थी के दो तीन बार पेमेंट करने के बाद वो उनका सक्सेसफुल हो रहा है। तो एक बार जब आपके अकाउंट से कट गया और वो जब ईजी पे से कंफर्म कर रहे हैं तो उनके द्वारा ये भी बताया जा रहा है कि आपका जो ट्रांजैक्शन हुआ है वो सक्सेसफुल हो गया है, यानी कि जहां पर पैसा जाना था वो तो चला गया। अब वो चूंकि उन्होंने अपडेट नहीं किया वेबसाइट पर सही तरीके से, इस वजह से अपडेट नहीं हुआ। तो ये वेबसाइट जो है बीपीएससी की, इसकी गलती है कि वो सही से रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रही है कि एक बार जब बच्चे का FEE PAYMENT हो चुका है तो वो दोबारा ऑप्शन आना ही नहीं चाहिए, और अगर आ रहा है तो सीधे सीधे ये वेबसाइट की गलती है कि इस वजह से अभ्यर्थियों के दो तीन बार किसी किसी का तो बाईस सौ तेईस सौ रुपये पे, पेमेंट के तौर पर कट चुका है। तो ये सभी अपडेट ना होने की वजह से प्रॉब्लम आ रहा है। और निश्चित तौर पर आप बैंक से संपर्क कर लीजिएगा, लेकिन इसमें पूरा प्रोसेस यही होता है कि आपका बैंक उस पर्टिकुलर बैंक से कॉन्टैक्ट करेगा और दोनों की सहमति अगर होती है तब जाकर के आपके पैसे को रिफंड किया जाएगा। यानी कि आयोग का भी इसमें सहमति ज़रूरत है, क्योंकि आयोग के अकाउंट से ही सीधे तौर पर आपके अकाउंट में पैसा वापस आना है। तो आयोग अगर सहमति देगा तो पैसा वापस आएगा, अन्यथा की कंडीशन में पैसा नहीं आएगा। ये पूरा प्रोसेस होता है। उम्मीद करता हूँ आपके सभी के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। बावजूद इसके अगर आपका कोई प्रश्न रह जाता है तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।